नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दूँगा। उससे पहले जो वीडियो सुबह बनाया था उस पर बात करूँगा। तो प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर जुड़े हैं और या पहले से बने हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें। अगर नए हैं तो फिर सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों ये देखिए, सुबह जो मैंने डाला था इसमें कई लोग कह रहे थे कि आपने फेक न्यूज़ दी है। ये देखिए दोस्तों, साइट है ये यूपी टेट संबंधी, उसी पर आई है ये खबर कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती पेपर लीक मामले में आज पीएनपी पर होगी प्रतियोगियों की मीटिंग। दोस्तों युवा मंच की अपील है, देखिए दिया हुआ है। मेरा ऐसा कोई उद्देश्य नहीं था कि आप लोगों को मैं हर्ट करूँ जिन जिनका सिलेक्शन हो रहा है। मेरा क्योंकि किसी का भी सिलेक्शन हो रहा है, इतना रस है, किसी भी वैकेंसी, एक वैकेंसी निकलती है तो लाखों फार्म पड़ते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं था। किसी को मुझे अनमोटिवेट करना बिल्कुल नहीं था। बस मैं ये दिखाना चाह रहा था कि अगर ऐसा हुआ है तो, क्योंकि बाई चांस जब मेरिट बनती है आगे, इसमें तो खबर आपको मैं सुबह दे ही चुका हूँ। ये देखिए वही खबर है कि ये पेपर में भी आया हुआ है कि ये जो ये जो ठेका लेने के बाद है, तो एसएससी में भी देखिए सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, पेपर रुक गया था, उसमें नकल की बात सामने आई थी कोचिंग संस्थानों से लेकर, और ये भूगोल वाला भी मामला पेपर में आ गया है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैं आपको फेक न्यूज़ दूंगा, मैं हमेशा हंड्रेड परसेंट वैलिड न्यूज़ दूंगा, क्योंकि मेरा काम आपको गुमराह करना नहीं है। मेरी वजह से अगर आप लोगों का सिलेक्शन हो जाए जो भी मैं कर सकता हूँ बिल्कुल करूँगा। इसलिए मैं, क्योंकि आप लोग मुझसे जुड़े हैं तो हमेशा चाहते हैं कि मैं आप लोगों से हमेशा मोटिवेट ही करता रहूँ, कभी अनमोटिवेट नहीं करूँगा। लेकिन ये खबर का एक हिस्सा था तो मैंने कहा देना ज़रूरी है कि आप लोगों को भी पता रहे कि पक्ष में दोनों पक्ष क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, इसलिए मैंने खबर दी थी। और दोस्तों जहाँ तक रही पेपर रद्द होने की सवाल, तो रद्द शुरुआती में अगर होना होता हो जाता, तो रद्द होने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो खुला खुला इतनी नकल हो गई थी, जिसमें एक आपने देखा होगा एक बच्चे का जो है पूरा दस नंबर आ रहे थे, उसने टॉप किया था। बाद में जब जांच हुई फिर उन्हीं अधिकारियों ने और कई कापियाँ जलाई गई, और ये पाँच छः सात साल से यूपी में चला आ रहा है, तो आप लोग बेटर जानते हैं क्योंकि आप लोग समझदार हैं। तो मेरा कभी ऐसा कोई इरादा नहीं है कि मैं आप लोगों को भ्रमित करूं, तो इसलिए मैं बस लेके आया हूं। अब मैं आपसे बात करूंगा आगे कि, और दोस्तों बात करूं सरकार की, तो सरकार तो हर सरकार चाहेगी कि उसकी फजीहत ना हो, क्योंकि इतना बड़ा, क्योंकि भाजपा सरकार खासकर सपा सरकार को टारगेट करके आई थी कि इनके जो है राज्य में हर वैकेंसियाँ कोर्ट में जाती हैं, और इनके जो मुद्दे थे भाषण के वो भी यही हुआ करते थे जब चुनाव हो रहा था, और फिर वही काम हो रहा तो उनकी फजीहत ना हो तो कोई भी सरकार नहीं चाहेगी कि नकल हो, और हुई नहीं हुई ये तो कोर्ट ज़्यादा बेटर जानेगा और डिसाइड करेगा। तो इसमें मैं कोई निर्णय नहीं दे रहा था, बस मैंने बताया था आपको। अगर बस आपको हर्ट हुआ था इसलिए मैं इस लेके आया कि ये फेक न्यूज़ नहीं थी। और आगे मैं आपको बताऊंगा जो अवमानना नोटिस दिया गया है यूपी सरकार को, जो भी ये प्राथमिक विद्यालयों की स्थिति है, तो अब आगे देख लेते हैं और बाद में करूँगा बात करूँगा मुख्यमंत्री ने क्या कहा भर्ती को लेके।
ये दोस्तों देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार को अवमानना का नोटिस, विशेष संवाददाता नई दिल्ली। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश सरकार को मुख्य सचिव को अवमानना का नोटिस जारी करते हुए जवाब मांगा है कि क्यों ना उन पर अदालत के आदेश की अवहेलना का मामला चलाया जाए। मामला प्रदेश के सरकारी स्कूलों में अधिकारियों के बच्चों को पढ़ाने के आदेश से संबंधित है। जस्टिस एस सीकरी की पीठ ने यह नोटिस शुक्रवार को अधिवक्ता शिव कुमार त्रिपाठी की अवमानना याचिका पर जारी किया था। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने याद दो पंद्रह में, ये दोस्तों बात कर रहा हूँ मैं, 2015 में आदेश आया था कि जितने भी अधिकारी हैं, सरकार ने कहा था उनके बच्चे जो हैं ये पढ़ेंगे प्राइमरी स्कूल में, जबकि ऐसा नहीं था। और ये अगर प्राइमरी स्कूल में पढ़ते तो इससे शिक्षा की व्यवस्था भी बढ़िया होती, क्योंकि अधिकारी खुद अगर जाता तो ज़्यादा बेटर जान सकता था कि, क्योंकि उनके अधिकारी ही जाँच वगैरह करते हैं, अधिकारी के अंडर ही ये लोग काम करते हैं, तो वहाँ की व्यवस्था अच्छी होती, उसी को लेकर आदेश है। और फिर बाद में इसमें कहा गया है सरकारी स्कूलों की बुरी स्थिति होना था। कोर्ट ने कहा था कि अधिकारी तमाम आदेशों के बावजूद स्कूलों की स्थिति के सुधार नहीं कर रहे हैं, स्कूलों की क्या हालत है या उन्हें तभी पता चलेगी जब उनके बच्चे स्कूल में पढ़ेंगे। उच्च अदालत में प्रदेश के सभी अधिकारियों को कहा था कि वे अपने बच्चों को इन स्कूलों में पढ़ाएँगे, इनमें न्यायिक अधिकारी भी शामिल थे, लेकिन इस आदेश की पाल, पालना नहीं हुई। याचिकाकर्ता के त्रिपाठी ने इस मामले में हाई कोर्ट में अवमानना नोटिस लगाई है, लेकिन कोर्ट ने मुख्य सचिव से जवाब से संतुष्ट होकर इसे खारिज कर दिया है। अब दोस्तों आगे देख लेते हैं मुख्यमंत्री ने क्या कहा भर्ती को लेकर। यह दोस्तों देखिए ताज़ा खबर निकल कर है, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती समय से पूरी न होते देख मुख्यमंत्री ने विभागीय वरिष्ठ अधिकारियों को लगाई फटकार, आज होगी समीक्षा। बैठक में विभागीय वरिष्ठ अधिकारियों को बुलाया गया, चुनाव से पहले भर्ती कराने पर जोर। सरकार की फजीहत हो रही है क्योंकि ये लगातार दूसरी वैकेंसी है जो अभी पूरी नहीं हो पाई और कोर्ट में फंसी हुई है, तो इसलिए सर मुख्यमंत्री का पूरा जोर है। इसलिए अधिकारियों की मीटिंग, कोई भी मीटिंग से संबंधित जानकारी निकल के आती है आपको मैं बताऊँगा। अगर इनको पहले से इतनी फिक्र होती दोस्तों तो पहले ही भर्ती में ये ना करते, अगर पहले नोटिफिकेशन में ये लोग कर देते अपना कट ऑफ तो ये सिस्टम ही नहीं होता। और जबकि मुझे खबर आ रही है कि जो हाई कोर्ट के अंदर लोग गए थे, जो याचिकाकर्ता हैं उनके साथ या जो डिफेंड कर रहे हैं कट ऑफ, तो उनका यही कहना था कि दो तीन दिन में ज़रूर कुछ ना कुछ फैसला आ जाएगा, क्योंकि सरकार का पक्ष जो है पूरा हो गया है, अब केवल विपक्ष जो है या कट ऑफ के समर्थन में नहीं है, उसी का पक्ष रह गया है। अगर उनका पक्ष जो है सरकार कन्विंस नहीं होती, जो भी आधार वो रखेंगे अगर उनसे कन्विंस नहीं होती तो हो सकता है हो सकता है फैसला आ जाए। ये मामला इसलिए दोस्तों लंबा खिंच रहा है जहाँ तक मेरी समझ है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश आया था शिक्षा मित्र को जब हटाया गया था तो उसमें इनको ये कहा गया था कि आपको दो परीक्षा में जो है पच्चीस पच्चीस नंबर का भारांक देगा। यूपी सरकार कोई भी दो परीक्षा टीचर से संबंधित कराएगी तो उसमें शिक्षा मित्रों को जरूर शामिल किया जाएगा। उसी को लेकर इस परीक्षा में इनको शामिल करना बहुत अनिवार्य हो गया, इसलिए मामला इतना लंबा खिंच रहा है। और इसलिए ये लोग मांग कर रहे हैं क्योंकि इन लोग बहुत पुराने हो गए हैं, तो आप लोग जानते ही हैं कि पढ़ने वढ़ने मतलब ज़्यादा इन लोगों की रुचि इस समय तो है नहीं, तो ये लोग इसी आधार पर कम नंबर लाए हैं, इसलिए ये लोग कर रहे हैं कि अगर मेरिट कम हो जाए तो हमारा हो जाए, लेकिन मेरिट कम होगी तो फिर इन्हीं का होगा और बाकी आप लोगों का नहीं होगा। तो सरकार भी अलग से, अगर सरकार इतनी ही पारदर्शी होती तो शिक्षा मित्रों के अलग से करना चाहती कर देती वैकेंसी निकाल के, लेकिन इसमें या तो वैकेंसी बढ़ा देती है एक दो लाख, जिसमें जो जितने बच्चे हैं लगभग तीन लाख के करीब वैकेंसियाँ खाली हैं तो अगर एक लाख वैकेंसी अगर बढ़ा देते तो सबका हो जाता। अगर कट ऑफ़ पाँच परसेंट कम भी कर देते तो आप लोगों को दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर इसमें ही कम करेंगे कट ऑफ़ तो सीधे फ़ायदा शिक्षा मित्र को ही होने वाला है तो सभी जानते हैं। तो बस यही है कि अगर गुण, अगर अच्छे विद्यार्थी मिल रहे हैं, जबकि शिक्षा मित्र के सपोर्ट में तो है ही नहीं सरकार तो फिर जितने गुणवत्ता वाले जो आप लोग हैं या जिनके बढ़िया नंबर आए हैं, उनका सिलेक्शन होना चाहिए। अब देखिए कोर्ट क्या करता है। और दोस्तों, कभी भी मैं कोई ऐसी न्यूज़ नहीं आऊँगा जो आपको अनमोटिवेट हो या आपके हित की ना हो। अगर कोई न्यूज़ होगी तो हंड्रेड परसेंट वैलिड होगी। आप जो मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप कहीं से भी किसी माध्यम से नेट से या कहीं से चेक कर सकते हैं। अगर आपको हंड्रेड परसेंट लगे ये फेक न्यूज़ है, कभी भी मेरा ये नहीं होता है कि आप लोगों को मैं भ्रमित करूँ। तो ऐसे ही कमेंट करें आप, जो भी सुझाव देना चाहें मुझे कमेंट के द्वारा दे सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया है या इसमें आलोचना करना है तो कर सकते हैं आप लोग, ऐसा कुछ नहीं है, बस लैंग्वेज सही हो। तो दोस्तों बस यही उम्मीद करूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।